Hello students, this is Krishna Vashisht और आप मुझे सुन रहे हैं आपके अपने फेवरेट चैनल टैट्स गुरु पर, जहां पे मैं आपको सीडीपी पढ़ाता हूं, यानी कि चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी। अगर आप ctet, UP TET, S TET, KVS या फिर किसी और एग्ज़ाम यानी कि dsssb या फिर किसी स्टेट के टेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो you need CDP, ठीक है। तो उसके लिए आप स्पेशली टैट्स गुरु को फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आज का जो हमारा मेन टॉपिक है, आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है लर्निंग मोटिवेशन एंड इमोशन। लेकिन उसको स्टार्ट करने से पहले आज मैं छोटा सा बेसिक मैं आपको क्लियर कराऊंगा कि How do children learn, कि बच्चे कैसे सीखते हैं। तो बेसिकली हमारे पास डिफरेंट टाइप, डिफरेंट जो हैं साइकोलॉजिस्ट हैं, जैसे कि प्लेटो, फोर्बल और या फिर जॉन डुई या जीन पियाजे, एरिक एरिक्सन, लेव वाइगोत्स्की। तो इनके हम पर्सपेक्टिव्स एक बार देख लेते हैं तो थोड़ा सा आपको रिवाइज हो जाएगा कि इन्होंने जो है इस संदर्भ में क्या कहा है, How do children learn, ठीक है। और अगर आप ctet की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो बिल्कुल अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं कर रहे हैं तो आप जो है प्रिपरेशन जल्दी से स्टार्ट कर दें, क्योंकि एग्ज़ाम कभी भी हो सकता है आपका, कभी भी डेट अनाउंस हो सकती है और उसके बाद जो है आपको काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा अगर आप अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट नहीं रखते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया How do children learn के बारे में आज हम पढ़ेंगे कि किसने क्या कहा, ठीक है। बेसिकली ऐसा हम बोल सकते हैं किसने क्या कहा, क्योंकि डिफरेंट टाइप्स के साइकोलॉजिस्ट हैं। आज हम उनके, आज हम उनके सेइंग पढ़ने वाले हैं कि उन्होंने क्या कहा था चिल्ड्रन के बारे में, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले आज हम जो पर्सपेक्टिव पढ़ने वाले हैं, वैसे हम पढ़ चुके हैं सारे, लेकिन एक छोटा सा रिवीजन आप लोगों के लिए इस वीडियो सेशन में मैं आपको करवा दूंगा, ठीक है। सबसे पहले आज हम पढ़ेंगे प्लेटो के बारे में। Plato, children are born with knowledge that simply awaits activation, ठीक है। प्लेटो ने कहा है कि बच्चे जो हैं जब, अ, जन्म लेते हैं तो नॉलेज के साथ वो आते हैं इस धरती पर, और सिंपली उनकी जो नॉलेज है उनको एक्टिवेट करना पड़ता है। वो एक्टिवेट बेसिकली एडल्ट्स करते हैं, तो बच्चे एक्सपीरियंस के थ्रू भी सीखते हैं, उसके थ्रू भी वो अपनी नॉलेज को एक्टिवेट कर सकते हैं, ठीक है। तो प्लेटो ने कहा है कि बच्चे जब आते हैं तो नॉलेज के साथ आते हैं, ठीक है। इनो-, इनका ये पर्सपेक्टिव था, ठीक है। बच्चे के अंदर पहले से ही नॉलेज होती है, जस्ट उस नॉलेज को एक्टिवेट करना पड़ता है, ठीक है। It needs activation, ठीक है। ये चीज़ कही है प्लेटो ने, ओके। बेसिकली ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि एग्जाम में इस तरीके से चीज़ें आ सकती हैं कि किसी ने क्या कहा, तो जस्ट वो साइकोलॉजिस्ट के नाम दे देते हैं और फिर आपको जस्ट, अ, वहाँ पे मार्किंग करनी पड़ती है, ठीक है। नेक्स्ट मूव करते हैं जॉन लॉकी के बारे में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिस्ट हैं और आइए देख लेते हैं इनके व्यूज़ क्या हैं।
इन्होंने सेल्फ कंट्रोल की बात कही है। सेल्फ कंट्रोल की बच्चा जो है खुद ही अपने इमोशन को, अपने सारी चीज़ों को कंट्रोल कर सकता है। तो इन्होंने एजुकेशन के अंदर सेल्फ कंट्रोल की बात कही है कि बच्चे को इतना सिखाओ कि बच्चा खुद ही अपनी स्टडी को सेल्फ कंट्रोल करे। Children will learn properly with interest only when the they the find the instruction enjoyable. अब इन्होंने कहा है कि बच्चे जो हैं तब ज़्यादा सीखते हैं जब वो किसी इंस्ट्रक्शन को इंजॉयबल समझते हैं कि भाई हाँ उनको इंजॉय आ रहा है। अब आप एज ए टीचर उनको पढ़ाई करवा रहे हो लेकिन उस प्रोसेस में वो इंजॉय नहीं कर रहे हैं, उस प्रोसेस का आनंद नहीं उठा पा रहे हैं, तो डेफिनेटली वो पढ़ाई जीरो के बराबर है, शून्य के बराबर है। ठीक है, इन्होंने कहा है ऐसा। Adults should use positive reinforcement such as praise rather than punishment to enable a child to learn. अब यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो इन्होंने कही है कि बच्चे को जब हम रीइंफोर्समेंट करते हैं तो पॉजिटिव तरीके से वो रीइंफोर्समेंट दिया जाना चाहिए थ्रू द एडल्ट्स, एडल्ट्स के द्वारा, और ना कि हम बच्चे को डांटे, बच्चे को पनिशमेंट करें। ठीक है, तो इन्होंने पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट की बात कही है कहीं ना कहीं। तो ये जो कथन है ये जॉन लोके के कथन है, या फिर आप कह सकते हो उनके व्यूज़ हैं बच्चों के लर्निंग के बारे में। ठीक है, तो दो साइकोलॉजिस्ट मैंने आपको पढ़ा दिए हैं, प्लेटो और जॉन लोके। आई थिंक आपको समझ में आ रहा है। ठीक है, अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। उसके बाद चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट साइकोलॉजिस्ट है हमारे जीन जैक्वस रूसो। ये इंपॉर्टेंट है और जो किंडरगार्टन का कॉन्सेप्ट है basically it was given by Rousseau. ठीक है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए देख लेते हैं इन्होंने क्या कहा है। इन्होंने सबसे पहले सीरीज ऑफ स्टेजेस की बात करी है कि जो डेवलपमेंट है वो स्टेज सीरीज स्टेजेस के थ्रू होता है, वो जो स्टेजेस हैं वो सीरीज में होती हैं। ठीक है, कोई भी स्टेजेस हम स्किप नहीं कर सकते। जैसे कि जीन पियाजे की थ्योरी आपने पढ़ी होगी, ठीक है, सबसे पहली थ्योरी है कॉग्निटिव डेवलपमेंट की, तो उसमें स्टेजेस दी हुई हैं। एरिक एरिक्सन की थ्योरी में भी स्टेजेस दी हुई हैं। तो इन्होंने कहा है कि जो, जो डेवलपमेंट है, चाहे किसी भी तरह का वो डेवलपमेंट हो, चाहे कॉग्निटिव हो चाहे मॉरल हो, वो जो है स्टेजेस के थ्रू होता है। Children should not be compelled to learn things they may not be ready for. अब यहाँ पे देखो इन्होंने ये इंपॉर्टेंट बात कही है कि बच्चों को जो है कंपेल हम ना करें, बच्चों को मजबूर ना करें, मजबूर ना करें कि वो किसी चीज़ के लिए रेडी ना हो कॉग्निटिव वाइज और हम उनको पढ़ा दें बस। मतलब ये चीज़ इंपॉर्टेंट है साइकोलॉजी के अंदर कि आप किसी बच्चे के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते हैं। ठीक है, अब जैसे मान लो कोई बच्चा फिफ्थ क्लास में पढ़ता है तो आप उसका टेंथ का करिकुलम नहीं पढ़ा सकते हैं, क्योंकि कॉग्निटिव वाइज या फिर मॉरल वाइज वो बच्चा रेडी ही नहीं है, आप उसको पढ़ाएंगे कैसे? ठीक है, वो समझेगा कैसे? They will learn when Sorry, they will learn when they are curious and it is our responsibility as adult to let the learning unfold naturally. अब इन्होंने देखो एक बात इंपॉर्टेंट कही है यहाँ पे कि वो उस चीज़ को जब लर्न करेंगे जब वो क्यूरियस होंगे, मतलब जानने के इच्छुक होंगे। आप ज़बरदस्ती उन बच्चों के साथ नहीं कर सकते हो, ठीक है। सेकंड चीज़ उन्होंने कहा है कि बच्चे को अगर सिखाना है तो प्रोसेस को नेचुरल रखना पड़ेगा। अगर बच्चों को सिखाना है तो प्रोसेस को क्या करना पड़ेगा, नेचुरल। आप अननेचुरल तरीके से उस चीज़ को नहीं पढ़ा सकते हैं, नहीं बच्चों को सिखा सकते हैं, ठीक है। अब उन्होंने इस संदर्भ में एक बुक लिखी थी जिसका नाम है एमिल, और बेसिकली वहाँ पे ही allowed nature to raise the child so that the child is unencumbered by the pressures of civilise society. तो उन्होंने बेसिकली एक बुक लिखी थी, एमिल उसका नाम था, जहाँ पे उन्होंने नेचर को अलाउ किया था कि बच्चों को सिखाए जाके वो। The only way to interfere is to present lesson that was suited to the child's age. मतलब बच्चों को वैसा ही सिखाएँ जैसे बच्चे जो हैं सीखना चाहते हैं और उनकी एज के अप्रोप्रिएट एक्टिविटी उन्हें कराएँ, उनको सिखाएँ। ऐसा नहीं है कि बच्चे छोटे हैं और बड़ों की एक्टिविटी आप उन्हें करा रहे हैं या बच्चे बड़े हैं और छोटों की एक्टिविटी आप उन्हें करा रहे हैं, इस तरीके से नहीं होना चाहिए। And with minimal, minimal, minimal guidance and never correct Emil's mistakes. और यहाँ पे उन्होंने बताया है कि कम से कम गाइडेंस में जो है हम बच्चों को अच्छे से सिखा सकते हैं। तो ये जो है रूसो का कथन है, रूसो का व्यू है ये, आप इसको देख सकते हैं। और सॉरी, मैंने स्टार्टिंग में किंडरगार्टन बोल दिया, दैट वाज माई मिस्टेक, क्योंकि वो फ्रोबल का कॉन्सेप्ट था, रूसो का कॉन्सेप्ट नहीं था, ठीक है। तो इन्होंने एक तो बात कही है सीरीज ऑफ स्टेजेस की, ठीक है। एक बात उन्होंने कही है कि बच्चे को एक साथ ज़बरदस्ती ना की जाए जब तक बच्चा रेडी ना हो। और दूसरी बात उन्होंने कही है कि बच्चा जब तक क्यूरियस ना हो जब तक वो सीखेगा नहीं, और प्रोसेस को जितना नेचुरली हो सके उतना रखा जाए नेचुरली, ठीक है। स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट साइकोलॉजिस्ट। हाँ, अब ये आ गया देखो फ्रेडरिक फ्रोबल, इनका जो कॉन्सेप्ट है वो है किंडरगार्टन। इन्होंने बेसिकली बात कही है कि play as a method of learning, मतलब जो खेल हो सकता है वो खेल एक तरीके से आप एक ऐसे टूल उसको यूज़ कर सकते हो बच्चों को सिखाने में। और kindergarten, kindergarten it's like a play school जहाँ पे बच्चे जाते हैं और वहाँ पे काफ़ी सारी ज्योमेट्री शेप्स वगैरह होती हैं, बच्चों को दिखाई जाती हैं, बच्चे खेलते हैं उन शेप से जाके, तो बच्चे क्यूरियस होते हैं, अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करते हैं और एक्सपीरियंस के थ्रू जो है सीखते हैं। तो जर्मनी के रहने वाले थे, जर्मनी में किंडरगार्टन स्कूल उन्होंने ओपन किया था उस टाइम। और आइए देख लेते हैं इन्होंने क्या कहा है। So young children as individualize who need a certain degree of freedom, जो बच्चे होते हैं उनको एक फ्रीडम, आज़ादी चाहिए होती है, रिस्ट्रिक्शन वो नहीं चाहते।
But also need to participate in and give society something good in return. Okay, he open experimental pre schools. देखो यहाँ पे ये बात इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप इसको नोट करके चलें कि जो किंडरगार्टन है उसका वो किसका कॉन्सेप्ट है, एक्चुअली में फ्रोबल का कॉन्सेप्ट है, लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं कि वो जॉन डुई का कॉन्सेप्ट है, ऐसा नहीं है, ठीक है। सबसे पहला जो किंडरगार्टन स्कूल खोला है वो फ्रोबल ने खोला था, ठीक है। अच्छा, आगे Froebel is best known for his emphasis on guide play as method of learning, ठीक है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि प्ले को उन्होंने काफ़ी प्रोत्साहन दिया और प्ले पे काफ़ी उन्होंने एम्फेसाइज किया कि बच्चे जो हैं प्ले के थ्रू लर्निंग करें, ठीक है। तो ऐसा मानना था फ्रोबल का। चलिए आगे चलते हैं, उसके बाद बात करते हैं जॉन डुई के बारे में। जॉन डुई का जो पर्सपेक्टिव था वो वेरी मच एक जैसा ही था फ्रोबल के कॉन्सेप्ट के, क्योंकि फ्रोबल और जॉन डुई ने ज़्यादातर चाइल्ड सेंटर्ड की बात करी है, child centred education based on children's interest, ठीक है। जो चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन है इन्होंने इनको प्रमोट किया है जॉन डुई ने, और इसमें बेसिकली चिल्ड्रन के इंटरेस्ट को ऊपर रखा है। पहले आपको पता ही होगा जो कन्वेंशनल मेथड होता था वो टीचर सेंटर्ड होता था, ठीक है, वहाँ पे टीचर के इंटरेस्ट को ऊपर रखा जाता था, लेकिन जैसे जैसे टाइम पास हुआ चाइल्ड चिल्ड्रन इंटरेस्ट को ऊपर हमने रखा, ठीक है। And they learn best through play and real life experiences. उन्होंने कहा है कि जैसे फ्रोबल ने कहा था तो ऐसे ही जॉन डुई ने कहा है कि बेसिकली बच्चा प्ले से सीखता है और रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस के थ्रू सीखता है, ठीक है। तो रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस का तो खैर सभी ने माना है, जीन पियाजे ने इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा इसको महत्वपूर्ण बताया है। School life should grow out of home life and experience, ठीक है। जो स्कूल की लाइफ होती है उसमें वेरी मच हमें इंक्लूड करना चाहिए होम लाइफ और उसके एक्सपीरियंसेस को, ठीक है। Teacher should know their children well and accordingly plan and document purposeful curriculum. और सबसे पहले टीचर को अपने बच्चों के बारे में देखना चाहिए कि उनके बच्चे किस तरह की कैपेबिलिटी रखते हैं, उसी तरीके से अपने अपनी वो तैयारी करें लेक्चर की, उसी तरीके से बच्चों को वो टीच कर सकते हैं, ठीक है। The major tenet for Dewey was problem solving that is learning through doing. तो बेसिकली देखो फ्रोबेल और जॉन डुई दोनों का जो कॉन्सेप्ट है वो लर्निंग बाय डूइंग, ठीक है, कि मतलब कुछ करते रहें और लर्निंग ऑटोमेटिकली आती रहे, ठीक है, इस पर इन्होंने जोर दिया था, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट आपको चीज़ याद रखनी है कि जॉन डुई ने बेसिकली चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन ऊपर जोर दिया है और फ्रोबेल ने ज़्यादातर जोर दिया है किंडरगार्टन स्कूल के ऊपर, हालांकि दोनों के व्यूज़ ऑलमोस्ट सेम से ही थे, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, आगे हम पढ़ते हैं एरिक एरिक्सन के बारे में। और बेसिकली इनके कुछ स्टेजेस हैं, one two three four five six seven eight, आठ स्टेजेस हैं इनकी। आप इनको क्राइसिस कह सकते हैं, लाइफ क्राइसिस। तो आठ लाइफ क्राइसिस इन्होंने दी है। एक लाइफ क्राइसिस पॉजिटिव होती है और एक लाइफ क्राइसिस जो होती है वो होती है नेगेटिव, ठीक है।
आप देख सकते हैं trust versus mistrust, autonomy versus shame and doubt, initiative versus guilt. तो इस तरीके से इन्होंने दिया। इन्होंने कहा है कि अगर कोई बच्चा, इन्होंने एक्चुअली में इनकी खास बात यह है कि इन्होंने जो डेवलपमेंटल थ्योरी दी है वो जन्म से लेके और डेथ तक की दी है कि बच्चा जो है जब जन्म से लेके और जब तक वो मरेगा, मतलब एडल्टहुड होने के बाद जो है उसकी डेथ होगी, तो बर्थ से लेके ओल्ड एज तक की इनकी थ्योरी लागू होती है, अप्लाई होती है। और इन्होंने बोला है कि बच्चे जो हमेशा ना इस तरीके से ही सीखते हैं, ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट, मतलब पहले अगर ट्रस्ट डेवलप नहीं होगा, ठीक है, तो आगे चल के उसके अंदर ऑटोनॉमी भी डेवलप नहीं हो सकती, और अगर ऑटोनॉमी डेवलप नहीं होगी तो इनिशिएटिव भी डेवलप नहीं होगा। तो इस तरीके से उन्होंने स्टेजेस दी हैं कि अगर एक लाइफ क्राइसिस में अगर एक स्टेटमेंट फुलफिल नहीं होती है तो वो दूसरी लाइफ क्राइसिस को सफ़र करेगी, ठीक है। जैसे मान लो अगर ट्रस्ट डेवलप नहीं हुआ किसी बच्चे का किसी एडल्ट के ऊपर या दूसरों के ऊपर, तो फिर डेफिनेटली मिसट्रस्ट डेवलप होगा। तो मिसट्रस्ट अगर डेवलप हो गया तो फिर जो है शेम एंड डाउट होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं नेक्स्ट लाइफ क्राइसिस में। और फिर अगर शेम एंड डाउट ज़्यादा हो गया तो गिल्ट होने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे नेक्स्ट लाइफ क्राइसिस में। तो इन्होंने बेसिकली सीरीज ऑफ स्टेजेस दिया है और ये कहा है कि अगर एक लाइफ क्राइसिस में अगर एक चीज़ नहीं होती है तो अगर जैसे मान लो पॉजिटिव चीज़ नहीं होती है तो नेक्स्ट लाइफ क्राइसिस में नेगेटिव चीज़ होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। और इनकी थ्योरी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। अगर आप इस थ्योरी को अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो ये लेक्चर ऑलरेडी मैंने आई थिंक टू टाइम्स इसको अपलोड किया हुआ है अपने यूट्यूब चैनल पर। आप जाके यूट्यूब चैनल के होम पेज पे जाके देख सकते हैं, एरिक एरिक्सन की थ्योरी के नाम से ये लेक्चर जो है मैंने अपलोड किया हुआ है, ठीक है। तो ये सारा जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग थ्योरी है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी है अगर आप किसी भी टेट एग्जाम के बारे में बात करें, ठीक है, एरिक एरिक्सन। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट जीन पियाजे के बारे में हम देख लेते हैं। तो स्विस साइकोलॉजिस्ट थे जीन पियाजे और इन्होंने बेसिकली कॉग्निटिव डेवलपमेंट के ऊपर ज़्यादा जोर दिया था। कॉग्निटिव, हालांकि मॉरल डेवलपमेंट में भी इन्होंने काफ़ी कुछ दिया है, लेकिन इनकी जो मेन थ्योरी हम पढ़ते हैं वो है कॉग्निटिव डेवलपमेंट के अंदर। कॉग्निटिव डेवलपमेंट के अंदर हमारे पास दो ही थ्योरी हैं सिलेबस में, वो है जीन पियाजे और एक है लेव वाइगोत्स्की की थ्योरी, ठीक है। तो जीन पियाजे की जो थ्योरी है इन्होंने बेसिकली इंटेलिजेंस के ऊपर ज़्यादा जोर दिया है। और अगर हम स्टेजेस की बात करें तो कुछ स्टेजेस इन्होंने दी हैं, एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। Sensory motor, pre operational, concrete operation और फॉर्मल ऑपरेशन, फॉर्मल ऑपरेशनल, ठीक है। ये चार स्टेजेस इन्होंने अपनी जो है थ्योरी के अंदर डाली हुई हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप जीन पियाजे से रिलेटेड वीडियो चाहते हैं तो ऑलरेडी यूट्यूब चैनल पर है टैट्स गुरु, होम पेज पर जाइए और निकाल लो। कम से कम दो तीन बार मैंने अपलोड की हुई है जीन पियाजे की थ्योरी और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पढ़ने में काफ़ी मज़ा आएगा। सेंसरी मोटर स्टेज में बच्चा जो है अपने सेंसेस के थ्रू सीखता है। प्री ऑपरेशनल स्टेज में बच्चा जो है कुछ ऑपरेशन होते हैं जिसमें लॉजिक वगैरह नहीं होते तो वो प्री ऑपरेशनल में होता है, और कॉन्क्रीट ऑपरेशन में कॉन्क्रीट चीज़ें जो जो उसके सामने दिखाई देती है उन्हीं के बारे में वो देखता है, ठीक है। और कुछ स्टेप्स होते हैं जैसे कंजर्वेशन या फिर सीरिएशन वगैरह कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स होते हैं वो कॉन्क्रीट ऑपरेशन में आते हैं। और फॉर्मल ऑपरेशन में बच्चा जहाँ तक ज़्यादा चीज़ें होती हैं वो एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग के बारे में उसकी ज़्यादा थिंकिंग डेवलप होती है, एब्स्ट्रैक्ट चीज़ों के बारे में, जो चीज़ें उसको दिखाई ना दें वो सोच समझ सोच सकता है, समझ सकता है उन चीज़ों के बारे में। एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग की बात कर रहा हूँ। अच्छा, उसके बाद ये चार स्टेजेस हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं ले वाइगोत्स्की की। तो ले वाइगोत्स्की की थ्योरी भी काफ़ी इंटरेस्ट है, इंटरेस्टिंग है, और ये सेकंड थ्योरी है in terms of cognitive development, जहाँ पे इन्होंने बताया कि बच्चा सीखता है बेसिकली दूसरों के साथ शेयरिंग करने से। मतलब अगर वो दूसरों के साथ कोलैब करेगा, दूसरों के साथ एसोसिएट होगा, ज़्यादा से ज़्यादा कम्युनिकेट करेगा, ठीक है, ग्रुप बना के स्टडी करेगा, तो बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा सीखेगा। जहाँ पे उन्होंने स्कैफोल्डिंग नाम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट दिया है, स्कैफोल्डिंग, ठीक है, एक टेम्परेरी हेल्प होती है जो कि किसी एम क्यू एम क्यू के द्वारा दी जाती है, मोर नॉलेजेबल देन अदर, ठीक है। तो बच्चा जो है आ, कैसे सीखेगा? दूसरों के साथ शेयरिंग करके, दूसरों के साथ कोलैब करके, ठीक है, मिक्स होके, तो इस तरीके से बच्चा जो है सीखने की कोशिश करता है। और जबकि जीन पियाजे ने बिल्कुल इसके अपोजिट बोला है कि बच्चा जो है अपने एक्सपीरियंसेस के थ्रू सीखता है, ठीक है। यहाँ पे वाइगोत्स्की ने कहा है कि बच्चा जो है दूसरों से ज़्यादा सीखता है, ठीक है। और स्कैफोल्डिंग एम के ओ नाम के उन्होंने कॉन्सेप्ट दिए हैं। अगर ले वाइगोत्स्की ले वाइगोत्स्की के ऊपर भी आप लेक्चर चाहते हो तो डेफिनेटली टैट्स गुरु चैनल पर जाके निकाल सकते हो, देख सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो सेशन जहाँ पे मैंने आपको बताया किसने क्या कहा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से रिलेटेड एक नंबर का क्वेश्चन जरूर पेपर में आता है कि भाई प्लेटो का व्यू क्या है, जॉन डुई का व्यू क्या है, ठीक है। एक स्टेटमेंट दे देंगे और कहेंगे कि ये पूछेंगे कि भाई ये कथन किसने कहे हैं, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इन टर्म्स ऑफ अगर आप देखते हो how do children learn, बच्चे कैसे सीखते हैं, तो उनके बारे में उन्होंने चीज़ें कही हैं, ठीक है। तो बेसिकली इस चैप्टर का नाम है लर्निंग मोटिवेशन एंड इमोशन। तो आगे चल के हम इन चीज़ों के बारे में ज़्यादा डिस्कस करेंगे। ये मैंने बेसिक बेसिक आपको क्लियर कराया है कि किसने क्या कहा। उम्मीद है कि आपको आज का वीडियो सेशन अच्छे से पसंद, आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो सेशन को देखने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।